हेलो दियर स्टुडेंट्स आज की वीडियो यूपी बोर्ड क्लास इंटरमेडियेट इंग्लिस प्रोज लेसन नमबर थी से है जिसका टाइटल है डीप वाटर इस वीडियो में इस लेसन के लॉंग कोस्टन को डिसकस करेंगे लॉंग कोस्टन आपका लिखा है वाट वाज दा फियर आफ विलियम सी डॉगलस बिलियम सी डॉगलस का जो फियर था फियर मींस डर बिलियम सी डॉगलस का डर क्या था हाउ डिट इट कम ये कैसे आया इन हिस लाइप के जीवन में और ये डर डॉगलस के जीवन में कैसे आय आंसर है इसका The Lesson, Lesson का नाम डाल दिया Deep Water, गहरा पानी, written by William C. Douglas, ये इसके writer है The Lesson, Lesson का नाम, written by writer का नाम Douglas is a great writer, ये एक महान लिखक है Of English Proge, English Proge के He has written, उन्होंने लिखे हैं Many stories, बहुत सी स्टोरियां, यानि बहुत सी कहानियां लिखी हैं And Lessons, और Lessons लिखे हैं Deep Water is one of them और Deep Water उन्होंने से ही एक है, जो उन्होंने बहुत सारे Lessons लिखे हैं In this lesson, इस lesson में, the writer, लेखक, डिसक्रैट्स बताता है, बढ़न करता है That he had a great fear of water कि उसे पानी से बहुत अधिक डर लगता है Once एक बार, he was three or four years old एक बार जब तीन या चार साल का था, there happened, घटित हुई An incident एक घटना, तब एक घटना घटी At California Beach, California की बीच पर, Beach means, जीट कह सकते हैं California Beach पर, he was hanging to his father बह अपने पिता पर लटका हुआ था, कह सकते हैं उसे, down नीचे, तभी पानी की जो लहरें थी, उन्होंने उसे नीचे की ओ धक्का दिया मतलब उपर से पानी की लहर आई, उसे नीचे गिरा दिया And swift down, or से बहा दिया Swift होता है, बहा दिया, down नीचे की ओ He buried, भै, दब गया बैसे, buried का मतलब होता है, दफनाना इसका मतलब होता है, दफनाना, तो बहा दब गया दफना हो गया, या दब गया, इन्टू दा Water, बै, पानी के नीचे चला गया But, लेकिन, nothing serious Happened, कुछ भी serious घटना नहीं घटी उसके बाद में, ये तो थी पहली घटना, उसके बाद आगे, second Secondly, और दूसरी घटना क्या थी, at the pool ताला पर, when he was waiting, जब बहे पृतिक्चा कर रहा था, for others दोसरों की, जब बहे ताला पर दूसरे लड़कों की पृतिक्चा कर रहा था, अब एक बड़ा बिरूजर ये कह सकते हैं, मतलब कसा हुआ लगाया, अच्छा तंद्रुष्ट, healthy लड़का, आफ बॉइव, एक लड़का तंद्रुजर का मतलब, बहुत थी, एक बड़े सक्तिसाली ब्यक्ती की तरह, जो लड़का था came there, बहाँ पर आया and through, फेक दिया डगलस को, into the pool तालाब में और उसने डगलस को तालाब में फेक दिया, just for fun के बल, हसी मजाक के लिए, या आनंद के लिए, fun के लिए at that time, उस समय, he did not know, बहे नहीं जानता था how to swim तहरना, how to का यूज़ करते हैं, जो नो के बाद में verb no, या learn हो तब तो, a boy लड़का not how to swim, तब बहे नहीं जानता था at that time, he did not know उस समय बहे नहीं जानता था, how to swim कैसे तैरते हैं, या उस समय बहे तैरना नहीं जानता था, hardly मुश्किल से ही, somebody किसी ने, saved his life मुश्किल से ही, किसी ने उसके जीवन को बचाया so, इसलिए, in his life उसके जीवन में, the greatest fear, जो सबसे बड़ा डर था, बाज from water, पानी की तरब से था Douglas ने, decided, निश्चा कर लिया that he would learn कि वह सीखेगा, how to swim तैरना तभी, Douglas ने, निश्चा कर लिया कि वह तैरना सीखेगा, he made उसने किये, many efforts बहुत सारे प्रयास किये, and by his continuous efforts और अपने लगातार प्रयासों से he won over his fear उसने अपने डर पर विजय प्राप्त की and became हो गया an expert swimmer और एक अच्छा या expert swimmer तैरा की हो गया, तो dear students ये थी आज की वीडियो, lesson number 3, जिसे की लिखा था William C. Douglas ने आज की वीडियो में इतना ही जहेंदर